नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCity News में। मैं इस वक्त मौजूद हूं बादली विधानसभा वार्ड तेईस में। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है Vijay Kaushik जी, आइए इनसे बात करते हैं। सबसे पहले सर विजय जी, जैसे दीपक चौधरी जी वार्ड तेईस से जीते हैं और बादली विधानसभा में आपके चार वार्ड लगते हैं, जिसमें एक सीट जो है वार्ड तेईस से दीपक चौधरी जी जीते हैं, तो उनकी जीत को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे पहले?
सर पहले तो नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
जी बिल्कुल
सर देखिए, जो अभी काउंसलर के इलेक्शन हुए हैं उसमें टोटली हमारी बादली विधानसभा से चार सीटें हैं जो विधायक के अंडर आती हैं।
बिल्कुल सर।
उसमें चारों हैं वार्ड नंबर तेईस बादली से आपका स्वरूप नगर, भलसवा और जहांगीरपुरी का एक वार्ड लगता है।
हम्म यस सर।
तो जैसे आप जानते हैं सर, इस बार आम आदमी पार्टी की बहुत ज़्यादा हवा थी, केजरीवाल जी का और बाकी इन सब लोगों ने बड़ा इस टाइम लहर चली हुई थी।
हाँ बात है बिल्कुल।
तो हमें बीजेपी से इस बार टिकट मिली थी। हमारी भाभी जी है गायत्री यादव जी, गायत्री दीपक चौधरी।
यस सर। जी
तो हमारे यहाँ से क्या है, दीपक भाई का रुझान पहले से ही बहुत अच्छा रहा है, पब्लिक में वो सामाजिक रहे हैं, उनके पिताजी भी बहुत सामाजिक हैं, सबके सुख दुख में आना जाना करते हैं, वो टाइम पे हर किसी के लिए खड़े रहते हैं।
हाँ जी।
तो बाकी तीन सीटों पे आम आदमी पार्टी आई है, वार्ड नंबर तेईस पे बादली से हम हमने जीत दर्ज की है और बहुत अच्छे मार्जिन से दर्ज की है सर।
हम्म जी जी।
हमारा जो मार्जिन है साढ़े तीन हज़ार प्लस का मार्जिन है।
अच्छा।
तीनों सीटों का मार्जिन भी इतना मार्जिन नहीं है। एक सीट स्वरूपनगर आप देखेंगे वो नौ सौ कुछ वोट से जीते हैं, भलसवा सीट एक हज़ार प्लस वोट से जीते हैं और जहांगीरपुरी ग्यारह सौ वोट से जीते हैं। तो उन तीनों सीटों का मार्जिन से भी हमारा मार्जिन ज़्यादा है सर।
तो सर क्या वजह रही जो तीन सीटों पे जो बीजेपी नहीं जीत पाई फाइट, कहाँ कमियाँ रह गई सर?
सर देखिए, मैं उसमें कमियां कहीं नहीं कहूँगा बीजेपी की।
जी।
उसमें सबसे बड़ी एक कमी ये रही कि वहाँ पे कुछ निर्दलीय जो खड़े थे, जैसे आप अगर स्वरूप नगर से देखेंगे तो वहाँ से जो पांडे जी खड़े थे वो सिर्फ मात्र 900 वोट से हारे हैं और एक निर्दलीय जो वहाँ से खड़े थे वो 800 वोट ले गए।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Fight उन्होंने अच्छी की। थोड़ा हमारे यहाँ क्या है कि गांव समाज जो है वो थोड़ा आउट आउटसाइडर हम बोलते हैं, पूर्वांचली हैं वो, तो थोड़ा गांव समाज कट जाता है कि भाई हम अपने गांव के आदमी को जिताएंगे।
Yes sir. Yes sir. गाँव के। हम्म।
तो इस वजह से हालांकि बीजेपी की फाइट में तीनों सीटों पे कोई कमी नहीं थी।
अच्छा दीपक जी जैसे सर जीते हैं तो बेसिक क्या हालात हैं उस वार्ड के, आगे वो किस तरह का काम करना चाहेंगे अपने वार्ड के लिए?
सर देखिए, हमारे यहाँ वैसे तो दिल्ली का सबसे पुराना गांव है बादली गांव।
गाँव यस सर।
काम जो पिछले काउंसलर रहे हैं वो नहीं करवा पाए उस लेवल का, क्योंकि बेसिकली क्या है, हमारे यहाँ नीड काफ़ी चीज़ों की है।
अच्छा अच्छा।
जैसे आपके यहाँ सफाई, हमारे यहाँ सफाई की क्लस्टर में आप जाएंगे तो जितना जे जे कैंप है, एमसीडी कॉलोनी है, वहाँ सफाई की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
Okay okay.
दूसरी चीज़ क्या है कि पेंशन नहीं बन पा रही है लोगों की।
पेंशन जी।
तीसरी चीज़ क्या है कि टाइम पे कोई भी अधिकारी नहीं पहुंचता है, कोई प्रॉब्लम होती है लोगों को इस चीज़ का संज्ञान नहीं है कि मेरे को इस काम के लिए कहाँ जाना है।
कहाँ जाना जी बिल्कुल।
तो ये बेसिक नीड्स हैं हमारे यहाँ की। बाकी तो आपको ही पता है कि दिल्ली में केजरीवाल सरकार है और वो एलजी के ऊपर और एलजी उनके ऊपर डाल देता है, तो एमसीडी तो वैसे ही इस टाइम काम नहीं कर पा रही है कुछ।
जी। सर मगर जीते हुए एक महीना लगभग हो चुका है सर और अभी शपथ भी नहीं हो पा रही है तो कहीं ना कहीं अड़चनें बनी हुई हैं। तो इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
सर देखिए, अभी लास्ट जो जिस दिन शपथ थी उस दिन आपको भी पता है कि सदन में क्या हुआ, क्या हंगामा हुआ।
बिल्कुल सर।
तो उसको लेकर बस यही है कि जैसे ही पावर हाथ में आ जाती है, अब 24 तारीख डेट दी गई है और जैसे ही हम लोगों के पास पावर आ जाती है तो हमारे ऑलरेडी जितनी पावर है उसके अकॉर्डिंग हम अभी भी काम अपना चालू कर दिया हमने।
हम्म। अच्छा अच्छा।
बट अभी थोड़ा समझना है, अधिकारियों से मिलना है, कुछ फंड्स आ जाएगा तो जैसे नालियों का काम है, सीवरिंग थोड़ी बहुत रिपेयरिंग है वो है, प्लस रोड कुछ टूटे हुए हैं, गलियां टूटी हुई हैं तो उनका काम है, तो वो अब टाइम से स्टार्ट हम कर देंगे।
यस सर ओके। अच्छा दीपक चौधरी जी आपके जो हैं पार्षद है कब से जानते हैं उनको आप सर?
सर दीपक भाई को हम करीबन मान के चलिए 2004 या 5 से जानते हैं।
अच्छा अच्छा।
वो हम स्कूल टाइम से साथ हैं और प्लस कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी हमने साथ पढ़ाई की है।
हम्म।
दिल्ली यूनिवर्सिटी में उन्होंने डूसू का इलेक्शन भी फाइट किया था जिसमें वो जॉइंट सेक्रेटरी बने थे।
हम्म।
उसके बाद फिर उन्होंने निगम में री इलेक्शन हुए थे तो उसमें वो फिर निगम पार्षद जीते थे, जिसमें हमें ढाई साल का काम टाइम पीरियड मिला था काम करने के लिए।
जी सर।
उन ढाई सालों में हमने अपने वार्ड को इस हिसाब से चमका दिया था। आज भी आप हमारे वार्ड में जाएंगे तो 10 साल पुरानी, अब जो हम ढाई साल के बाद 10 साल बाद हमें मौका मिला है दोबारा, और आज भी 10 साल पुरानी स्ट्रीट लाइटें हमारे वहाँ के लगी हुई हैं।
जाएंगे बिल्कुल। सीट बिल्कुल।
और आज भी लोग हम जाते थे कंपेनिंग में तो बोलते थे कि ये आपने ही लगवाई है।
लगी हुई जी। मगर सर बादली विधानसभा से जिसे भारतीय जनता पार्टी का काफ़ी लंबा समय हुआ सर विधायक नहीं बन पा रहा और उसी के साथ में दिल्ली भी आपकी नहीं बन पा रही विधानसभा तो इसका सबसे बड़ा प्रमुख कारण क्या मानते हैं आप सर?
सर देखिए, बादली का एक प्रमुख कारण तो मैं ये मानता हूँ कि बाहरी को टिकट देना, ज़्यादातर बाहरी यानी गांव देहात का हमारा एरिया है, ज़्यादातर गांव यादव बहुल गांव है, तो बीजेपी ने ज़्यादातर जो भी टिकटें दी हैं वो आउटसाइडर्स को ज़्यादा दी है, गांव के लोकल आदमियों को नहीं दी है।
ये बाहरी जी जी। ओके ओके सर। आउट ओके। क्या यही कमी है?
ये सबसे बड़ा कारण रहा है। पहले हमारे वार्ड में क्या था कि रोहिणी भी टस थी, तो उस टाइम हमारे यहाँ से जय भगवान अग्रवाल जी बीजेपी से जीते थे।
बिल्कुल सर। जीते थे बिल्कुल। अच्छा विजय जी आप जैसे प्रोफेशनली क्या करते हैं आप?
मेरा प्रोफेशनली मैं बिजनेसमैन हूँ सर। हाँ जी सर, मेरा एलईडी लाइट्स, फैंसी लाइट्स का काम है।
बिजनेसमैन क्या काम है आपका सर वैसे?
हाँ जी
फैंसी लाइट्स का है। तो समाज के लिए आपने कोई काम किए सर अपने लोगों के लिए जो भी मदद होती है समाज के लिए?
सर देखिए, समाज के साथ हम पहले से जुड़े हुए हैं, मेरे दादाजी भी एक समाज से भी रहे हैं और समाज के जो भी कोई भी प्रॉब्लम्स होती हैं, सुख दुख होता है दोस्तों का, परिवार का, पड़ोस का, गांव का, तो हम सब खड़े रहते हैं।
अच्छा अच्छा।
हमारा पूरा एक यूथ की पूरी टीम है और वो टीम हमारी सैटरडे संडे जो छुट्टी वाले दिन हम अपने गाँव में घूमते हैं, देखते हैं कि भाई कोई कमी है, बैठते हैं।
टीम है Okay okay sir.
एक हमने ऑफिस बना रखा है सर, वहाँ लोग बाग आते हैं अपनी प्रॉब्लम्स लेके, तो हम उसका समाधान करते हैं जिस लेवल तक कर सकते हैं सर।
Okay तो समस्या जैसे पब्लिक आती है, किस किस तरह की समस्या लेके आती है सर?
सर देखिए, सबसे पहले तो मेजर जो समस्याएं होती हैं वो गली की साफ़ सफाई की है, नाले की, इसके अलावा कुछ वृद्धा पेंशन है, विधवाओं की पेंशन है, कुछ नौकरी के लिए भी आते हैं यूथ के लिए।
पेंशन जी।
तो उसमें देखिए सर, पहले तो हम यही उनको बोलते हैं कि भाई पढ़ाई लिखाई करो अपना, जो अदरवाइज़ क्या है कि हम प्राइवेट, जैसे हमारे यहाँ कई कंपनीज़ हैं बादली में, गोडाउन्स हैं काफ़ी, तो हम कोशिश करते हैं कि वहाँ कहीं उन लोगों को सेट करा दें, उनके छोटी मोटी जॉब मिल जाए।
ओके ओके। बिल्कुल। Yes sir. Okay okay. Okay. Sir इस समय महंगाई का भी काफ़ी बड़ा एक मुद्दा है, जैसे दिल्ली में सिलेंडर के दाम आप देख लीजिए, या बेरोजगारी लगातार बढ़ती जा रही है, अपराध बढ़ते जा रहे हैं, इस पे आप किसको जिम्मेदार ठहराते हैं सर?
सर देखिए, महंगाई के लिए तो मैं, मेरे लिए, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बड़े जिम्मेदार जो एक पॉइंट है वो है इंडिया की पॉपुलेशन।
आबादी सर।
देखिए सर, टैक्स पेयर है हमारे यहाँ एक से दो परसेंट। अगर आप डेढ़ सौ करोड़ या एक, एक सवा सौ करोड़ पॉपुलेशन में से अगर एक या दो करोड़ आदमी टैक्स देगा और बाकी सौ करोड़ आदमियों को खिलाएगा तो वो कहाँ तक पूरा पटेगा ना सर?
Yes sir. हम्म। मगर सर दिल्ली सरकार जिस तरह सहूलियतें दे रही है पानी बिजली पे, और बीजेपी और कांग्रेस का कहना है कि फ्री की रेवड़ी बांट रही है, अगर वो सहूलियत दे रही है तो आपको उसमें भी ऐतराज़ है सर?
नहीं सर, वो गलत है। देखिए, आदमी को भगवान ने हाथ पैर दिए हैं मेहनत करके कमा के खाने के लिए।
किस लिए गलत है सर? हर बंदा कर रहा है मेहनत, बिल्कुल।
हाँ, पर घर बैठ के आप फ्री बिजली दोगे, फ्री पानी दोगे, फ्री राशन दोगे तो कोई काम नहीं करेगा।
तो इससे आप फ्री कह रहे हैं आप सर?
ये नहीं देना चाहिए सर। ये फ्री की रेवड़ी है, कुछ नहीं है सर।
उसमें आपको सर राहत। हाँ जी।
मेरा आज तक कुछ फ्री नहीं हुआ है सर, ठीक है ना।
ओके ओके।
या मेरे ग्रुप में कोई एक ऐसा आदमी हो, या मैंने अपने समाज में कोई देखा हो, कोई ये बोल दे कि भाई मेरा ये फ्री, ये देखिए कुछ लोगों को देते हैं, सपोज टू सौ आदमी है तो दस आदमियों को फ़ायदा मिलता है और नब्बे का वो गुणगान फ्री में गाते हैं। किसी भी मोहल्ला क्लिनिक में चले जाइए सर।
तो आपके हॉस्पिटल के वहाँ के क्या हालात हैं आज के सर?
सर मेरे यहाँ हॉस्पिटल कोई बड़ा हॉस्पिटल नहीं लगता है। हमारे यहाँ नियर बाई हमें जाना पड़ता है सरकारी हॉस्पिटल, तो अंबेडकर हॉस्पिटल है जो रोहिणी विधानसभा में आता है।
नहीं है। तो दूर तक जाना पड़ता है सर आपको।
हाँ बिल्कुल, हमारे नियर बाई।
तो इस समय तो सर आपके सांसद भी आपके हैं दो टर्म से, क्या इस पे ध्यान नहीं दिया सांसद महोदय जी ने?
नहीं सर, इस पे ध्यान दिया है और सिरसपुर में छियासठ फुटे रोड पे एक बड़े हॉस्पिटल का निर्माण शुरू है, वहाँ शुरुआत हो चुकी है सर।
तो शुरुआत हो चुकी है सर। अच्छा, कोई बड़ा कोई कॉलेज या कोई स्कूल की वहाँ पे सहूलियत है सर?
सर देखिए, स्कूल हमारे यहाँ काफ़ी टाइम पुराना है, गर्ल्स का भी बॉयज़ का भी, और बड़ा स्कूल है। हाँ, कॉलेज की हमारे यहाँ कमी है। कॉलेज हमारे नियर बाई या तो आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी नॉर्थ कैंपस, उसके लिए भी बच्चों को दो तीन बस बदल के जाना पड़ता है, या फिर आउटर में जैसे श्रद्धानंद हो गया अलीपुर, या इधर रजौरी गार्डन में राजधानी वगैरह है, तो नियर बाई कोई सरकारी कॉलेज नहीं है।
हम्म। जाना पड़ता है। तो ऐसे जो ये बाहरी दिल्ली को जो नज़रअंदाज किया जा रहा था इस सहूलियत को लेके, ना कॉलेज है, ना कोई स्कूल है, ना कोई हॉस्पिटल है, ऐसे क्या वजह, क्यों वजह, क्या मानते हैं?
सर देखिए, बाहरी दिल्ली को शुरू से ही नज़रअंदाज किया गया है इस चीज़ को लेके। आप अब अगर बेसिकली हमारे गांव को देखेंगे तो हमारा गांव दिल्ली का सबसे पुराना गांव है, पर बेसिक सहूलियत यहाँ कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल सर। नहीं है, बिल्कुल।
और इसका नज़रअंदाज करने का मैं तो एक यही कारण मानूंगा कि कांग्रेस सरकार जब तक थी उनको कोई इतना मतलब नहीं था, ना इतना बड़ा कोई वोट बैंक था इस तरफ।
जी सर।
उनको लगता था गांव देहात है, हज़ार पाँच सौ वोट हैं तो आउटसाइडर आउटसाइड में पड़े हैं, पड़े रहने दो सर।
हम्म। मतलब दो टर्म से आपके सांसद हैं सर।
सर बिल्कुल हमारे सांसद हैं और मोदी जी जब से आए हैं सेंटर में उसके बाद बहुत विकास हुआ है सर।
विकास हुआ।
मेट्रो आई है हमारे हमारे गांव के तीनों तरफ मेट्रो स्टेशन लगता है सर, ठीक है ना।
ओके ओके सर।
उसके बाद काफ़ी विकास हुआ है। ट्रांसपोर्ट नगर हमारे यहाँ पास में है, इंडस्ट्रियल एरिया बादली पास हो चुका है, वो पास में है, तो उससे काफ़ी फ़र्क पड़ा है सर।
और एक छोटा सा कोई संदेश देना चाहेंगे विजय जी आप लास्ट में?
सर मैं यही संदेश देना चाहूँगा जनता को कि बच्चों को पढ़ाएं, मेहनत करें, प्लस देश की तरक्की में जितना हो सके योगदान दें सर।
ठीक है विजय जी, धन्यवाद आपने समय दिया।
Thank you so much.
तो ये हमारी सीधी बात Vijay Kaushik जी से स्टार सिटी के साथ मैं Jitender Gupta.